तो आज हम बात करेंगे फन फर्स्ट comparison test के बारे में। पहले इसका स्टेटमेंट देख लेते हैं। If summation U n and summation V n are positive term series k greater than zero and there exist m belongs to natural number such that U n is less than equal to k times u k times V n for all n greater than equal to m. यहाँ पे m का मतलब ये m क्यों लिया गया, फॉर ऑल n ले सकते थे। इसका मतलब ये है कि अगर कुछ फाइनाइट टर्म्स के बाद अगर इस तरह से सिचुएशन आ रही है तब भी ये हमारा टेस्ट जो है वो हो सकता है। अब यहाँ पे पहली कंडीशन क्या है कि अगर ये वाली series summation V n is convergent, this implies summation U n is convergent, ये कन्वर्जेंट होगा। और इसी तरह से अगर ये डाइवर्जेंट है तो ये भी डाइवर्जेंट होगा। तो अब हमें डिपेंड करता है कि हमें क्या प्रूफ करना है। अब अगर कोई series हमें कन्वर्जेंट लग रही है तो हम क्या करेंगे, प्रूफ करने की कोशिश करेंगे कि यू एन जो है वो लेस देन होगा किसी कन्वर्जेंट series के, ठीक है, ये कन्वर्जेंट होना चाहिए। और अगर हमें डाइवर्जेंट प्रूफ करना है तो हम एक कोशिश करेंगे कि नीचे वाली जो series आए वो हमारी डाइवर्जेंट हो। अब हम यहाँ एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर वन, एक series हमने लिए one plus one upon two square plus one upon three cube plus one upon four की power four plus dash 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 plus one upon n की पावर एन प्लस डैश, ये इनफाइनाइट series है, ठीक है। तो इसका एंथ टर्म क्या है हमारा, एन की पावर वन अपॉन एन की पावर एन। अब हम यहाँ पे एक इनइक्वालिटी देख लेते हैं, एन की पावर एन जो है वो ग्रेटर देन होता है टू की पावर एन से, for n greater than equal to two. Equality hold नहीं करेगी, n is equal to two पे ये क्या हो जाएगा, टू की पावर टू, टू की पावर टू, ये इक्वल नहीं है, ठीक है, तो इक्वलिटी होल्ड नहीं करेगी। अगर हम यहाँ पे इक्वलिटी लगाएंगे तो यहाँ पे भी हम इक्वलिटी लगा सकते हैं, इस तरह से भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो समेसन वन अपॉन टू की पावर एन, ये हमारा किस तरह से है, one plus one by two plus one by two square plus इस तरह से है। और ये हमारी किस तरह की series है, ज्योमेट्रिक series है। और इसका सम क्या आएगा, ए यानी वन है अपॉन वन माइनस आर, क्या आता है one a upon one minus r. यहाँ पे ए हमारा फर्स्ट टर्म हो गया, आर हमारा क्या हो गया, कॉमन रेशियो, यानी इस इसको हम डिवाइड करेंगे इससे वन बाई टू, ठीक है। और ये हमारा क्या जाएगा, one upon one by two is equals to two, तो इसका सम तो हमारा आएगा टू। तो ये series क्या हो गई हमारी, कन्वर्जेंट हो गई। अब ये अपर वाली series क्या है, कन्वर्जेंट है, तो ये भी हमारी क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि समेसन वन अपॉन एन की पावर एन इज कन्वर्जेंट, यानी कि इसका जो सम आएगा वो फाइनाइट आएगा, लेकिन क्या आएगा ये यहाँ से प्रूफ नहीं हो पाया, ठीक है। एग्जाम्पल दूसरा देख लेते हैं। यहाँ पे एक series दे रखी है, summation one upon n is equals to one plus one by two plus one upon three plus इस तरह से जो है dash dash dash, and summation a summation one by n is divergent, ये हमें प्रूफ करना है। एक्चुअली ये जो है हमें मालूम है कि summation one by n is divergent, हमें प्रूफ करना है कि ये जो है वो डाइवर्जेंट है। तो सबसे पहले हम एक चीज़ देख लेते हैं, लॉग एन जो है वो क्या होता है, लेस देन एन होता है। ग्राफ से अगर हम चेक करें तो लॉग एक्स का ग्राफ किस तरह से आता है हमारा, इस तरह से, ठीक है, और एक्स का ग्राफ क्या आता है हमारा, इस तरह से आता है। तो अब अगर हम इस पर नेचुरल नंबर्स देख लें तो यहाँ पे क्या होता है, ये वन होता है इस तरह से, यहाँ पे अगर हम टू ले लेते हैं इस तरह से, थ्री ले लेते हैं इस तरह से, तो यहाँ पे हम हर नंबर पर देख पाएंगे कि जो है लॉग एन जो है वो हमारा लेस देन होगा एन से। वन पे ये ज़ीरो आ रहा है, ये वन आ रहा है, टू पे यहाँ पर कुछ आ रहा है और जबकि ये टू आएगा। तो यहाँ से हमें ये पता चल गया कि लॉग एन जो है वो लेस देन एन होगा हमेशा, implies one upon n less than one upon log n. अब हमें पता है कि समेशन वन बाई एन जो है वो क्या है, डाइवर्जेंट है। तो नीचे वाली सीरीज अगर ये डाइवर्जेंट है तो ये भी हमारी क्या होगी, डाइवर्जेंट होगी। क्योंकि summation one by n is divergent implies summation one upon log n is divergent.